Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, urfi javed ने sheezan पर नहीं tunisha पर लगाया आरोप, दिया sheezan और tunisha के रिश्ते पर चौंकाने वाला बयान। जी हाँ दोस्तों, urfi javed, वही urfi javed जो अक्सर अपने फैशन ट्रेंडिंग आउटफिट्स के लिए लगातार सुर्खियां बटोरती हैं, एशियाज मोस्ट सर्च्ड पर्सनालिटी का खिताब भी जीत चुकी हैं। वो urfi javed जो बहुत बेबाक है, हर एक सिचुएशन पर अपने पॉइंट ऑफ व्यू को बहुत ही ज़्यादा बेबाकी से रखती हैं, चाहे कुछ हो जाए urfi कभी किसी से नहीं डरती और वो किसी के भी खिलाफ हो जाती हैं। ऐसे में tunisha के केस के ऊपर बहुत ही चौंकाने वाला बयान दिया है urfi javed ने, जहां ज़्यादातर लोग sheezan Mohammad Khan को tunisha की मौत का जिम्मेदार बता रहे हैं, तो वहीं urfi javed ने चौंकाने वाला बयान देकर यहां पे पूरे तरीके से एक बार फिर से अटेंशन ले लिया है। ऐसा क्या कहा है urfi javed ने अपने हाल ही में सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए tunisha के केस के ऊपर, बताएंगे आपको सारी डिटेल्स, लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। वेल, दोस्तों, urfi javed अपने सोशल मीडिया इंस्टाग्राम हैंडल पर एक स्टोरी के जरिए अपने विचारों को व्यक्त करते हुए कहती हैं, my two cents on Tunisha's case. Yes, he might be wrong, he might have cheated on her, but we cannot blame him for her death. You absolutely cannot make someone stay with you who doesn't want to stay. Girls, no one, I repeat, no one is worth giving up your precious life for. Sometimes it might just seem like the end of the world, but trust me, it's not. Think about the people who love you, or just try loving yourself a bit harder. Be your own hero. Even after suicide, the suffering doesn't end. The ones that are left behind suffer even more. यानी कि साफ तौर से यहाँ पे urfi javed ने ये कहा है कि हो सकता है कि sheezan Mohammad Khan गलत हो, हो सकता है sheezan Mohammad Khan ने दिया हो tunisha को रिलेशनशिप में धोखा, लेकिन कोई भी sheezan को यहाँ पे tunisha की मौत का जिम्मेदार नहीं बना सकता। साथ ही साथ वो ये भी कह रही हैं कि आप किसी को भी ज़बरदस्ती उनके साथ ज़िंदगी बिताने पर मजबूर नहीं कर सकते। और लड़कियों को बड़ी चेतावनी देते हुए उन्होंने ये कहा है कि कोई भी इंसान आपकी प्यारी सी और कीमती ज़िंदगी से ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं हो सकता। आपको कभी-कभी ऐसा लगता है कि इस इंसान ने हमें छोड़ दिया है तो हमारी ज़िंदगी ख़त्म, हमारी दुनिया इसके आगे नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। आपके जाने के बाद भी आपका दुख कम नहीं होता, बल्कि आप जिन लोगों को छोड़कर चले गए हैं उनका दुख और ज़्यादा बढ़ जाता है। वेल दोस्तों, urfi ने साफ तौर से हर एक लड़की को खुद का हीरो बनने के लिए कहा है और ये कहा है कि आपकी ज़िंदगी सबसे ज़्यादा कीमती है, किसी और के लिए अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करना ये सही बात नहीं है। urfi के इन विचारों पर आप क्या कहेंगे? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।